Press the bell icon of the epaathshaala channel and never miss another update.
So now land resource and agriculture chapter 5 है दोस्तों 12th class का, और ये वीडियो का लास्ट पार्ट यानी कि 6 पार्ट है। इस पार्ट के अंदर आप वीडियो में देखेंगे कि किस तरीके से एग्रीकल्चर को बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है, यानी कि कृषि को। ठीक है, तो आप ये देखेंगे कि लास्ट अगर हम 1950 से देखें तो अभी 2020 चल रहा है और काफ़ी हद तक अगर मैं देखूं तो पिछले 50 सालों के अंदर, यानी कि लगभग 50 सालों के अंदर कृषि के अंदर बहुत सारे बदलाव आए हैं। मतलब एग्रीकल्चर के अंदर बहुत से इनपुट्स देखने को मिले हैं जिसे आप विकास बोलेंगे, और बहुत सी टेक्नोलॉजी प्रौद्योगिकी हमें देखने को मिली है। मतलब हमने एग्रीकल्चर को और सफिशेंट करने के लिए बहुत सारे कदम उठा रखे हैं। जैसे कि मैं बोल सकता हूँ कि हमने अच्छे प्रोडक्शन के लिए बहुत सी उपज वाले जो बीज थे, जिसे आप HYV seeds बोलते हैं, उसकी इंक्रीमेंट करिए। मतलब प्रोडक्शन अच्छा हो तो मार्केट के अंदर बीज अवेलेबल हो चुके हैं। उसके साथ साथ हमने सिंचाई की व्यवस्था को भी एक्सपेंशन करा है। मतलब जहाँ जहाँ पे इरिगेशन फैसिलिटी नहीं थी वहाँ वहाँ पे हमने सरकारों ने नहर बनवाई थी, वहाँ वहाँ पे बोल सकता हूँ कि सरकार ने पॉन्ड्स बनाए, पॉन्ड्स की व्यवस्था अच्छी करी, और कैनल्स के थ्रू यानी कि नहर के थ्रू सरकार ने खेतों के आसपास तक जो पानी की व्यवस्था नहीं पहुँच पा रही थी, जो किसान भाई कहीं ना कहीं मानसून की खेती पे या मानसून की वर्षा पे ही निर्भर थे, उनके लिए सरकार ने पॉन्ड्स और कैनल्स का निर्माण करा ताकि उन्हें पानी मिल सके। और सरकार ने कहा कि आप सभी लोग HYV seeds का इस्तेमाल करिए। और साथ साथ सरकार ने किसानों को मॉडर्न टेक्नोलॉजी की तरफ भी कहीं ना कहीं रूबरू करवाने की कोशिश करी। जैसे कि मैं बोल सकता हूँ कि उन्हें जब खेती करनी होती थी तो पहले वो बैलों का इस्तेमाल करते थे, लेकिन उसकी तरफ फिर ट्रक आ गया, ट्रैक्टर आ गया, और बहुत सारी मैं बोल सकता हूँ कि इरिगेशन से लेके किसानों को जो उनके धान गेहूँ कटवाने की मशीन तक की थी वो भी कहीं ना कहीं मॉडर्न तरीके से आ चुकी थी। और उसके साथ साथ किसान ने केमिकल फर्टिलाइजेशन का भी इस्तेमाल करना काफ़ी हद तक सीख लिया था। और किसान की लाइफ को और उनके लिवलीहुड को ठीक करने के लिए सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड दिया। उसके बाद मैं बोल सकता हूँ सरकार ने जो किसान पोर्टल होता है जिसमें वो कंप्लेन रजिस्टर्ड कर सकते हैं, वो सरकार ने पूरी तरीके से अच्छा बनाया। सरकार ने किसानी सीखने के लिए यानी कि जो फार्मिंग होती है उसको सीखने के लिए ब्रॉडकास्टिंग स्टार्ट करी। ब्रॉडकास्टिंग मतलब होता है वो जो मैं बोल सकता हूँ उनके लिए चैनल बनाया गया, जो किसान भाई करके एक चैनल आता था DD1 के ऊपर। इन सभी व्यवस्थाओं को देखते हुए कहा जा सकता है कि किसान काफ़ी हद तक इन चैनलों के माध्यम से वो क्या कहते हैं चीज़ें सीख सकता था। और किसान क्रेडिट कार्ड के थ्रू अब सरकार से किसान कम से कम 5 लाख तक का लोन उठा सकता है। तो ये कहीं ना कहीं एग्रीकल्चर से रिलेटेड लोगों के लिए और एग्रीकल्चर के अंदर कुछ काफ़ी कहीं ना कहीं इंक्रीमेंट हमें देखने को मिलते हैं। तो इस वजह से आप कह सकते हैं कि पिछले 50 सालों के अंदर कृषि के अंदर बदलाव आए हैं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई समस्याएं आज भी किसानों को आप देखते हैं कि झेलनी पड़ती है। क्यों? या तो फांसी लगा लेते हैं, या तो उनकी फसलें ख़राब हो जाती है, या तो सरकार उनकी फसलों के अच्छे दाम नहीं देती है, या किसान जितना उम्मीद करता है उसे उतनी फसल नहीं मिल पाती है। उसके कारण आज भी क्या है? क्या सरकार को आज भी इंडियन एग्रीकल्चर की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए अभी भी कोई ना कोई स्टेप लेना पड़ेगा? क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है कि भारतीय किसानों की अर्थव्यवस्था अभी भी ख़राब है। अभी भी आप देखेंगे कि असमान और अविश्वसनीय वर्षा होती है। मतलब कहीं पे आप देखेंगे कि वर्षा बहुत बड़ी मात्रा में होती है, कहीं पे आप देखेंगे कि वर्षा बहुत कम होती है, और कहीं पे वर्षा होती ही नहीं है। तो भारत को चाहिए कि कुछ ऐसा सेटलमेंट बनाया जाए कि जो इलाके जो है जो पूरी तरीके से वर्षा रहित है, जहाँ पर वर्षा होती है, जहाँ पर रेनफॉल अच्छा होता है, तो वहाँ पे तो रेनफॉल के हिसाब से खेती हो। लेकिन जैसे राजस्थान हो गया, तमिलनाडु के कुछ प्लेसेस हो गए, कर्नाटका के और साउथ के बहुत सारे स्टेट हो गए, जहाँ पर अच्छी मैं बोल सकता हूँ कि रेनफॉल अगर नहीं होता है तो सरकार को कुछ ऐसी व्यवस्थाएं बनानी चाहिए जिससे वहाँ तक भी उन लोगों को पानी मिल सके। क्योंकि बिना इसके आप देख सकते हैं कि फसलों के ऊपर काफ़ी हद तक इसका इफेक्ट देखने को मिलता है। और फसलें जैसे कि महाराष्ट्र, गुजरात, राजस्थान, ये तो कुछ ऐसे सेमी एरिड एरियाज हैं जहाँ पर मैं बोल सकता हूँ कि वर्षा ना के बराबर होती है, तो उसके लिए भी सरकार को कोई ना कोई स्टेप लेना चाहिए, है ना। और दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है लो प्रोडक्टिविटी। मतलब आप सभी को पता है कि ज़मीनें जो लैंड है वो खिंच के बड़ी नहीं हो सकती, लेकिन इन्हीं ज़मीनों के ऊपर आप बोल सकते हैं कि लैंड डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो अलग अलग तो है, लेकिन इन्हीं ज़मीनों के ऊपर जिस तरीके से लोगों की डेंसिटी बढ़ती जा रही है, उतनी ही डेंसिटी के हिसाब से पहले इस ज़मीन पे 100 लोग रहते थे, अब इस ज़मीन पे कम से कम 10,000 लोग रहने लग गए। तो उसी ज़मीन की प्रोडक्शन से ही किसानों का पेट भरेगा या वहाँ पे रहने वाले लोगों का पेट भरेगा। अगर इस ज़मीन से लो प्रोडक्टिविटी होगी, मतलब अगर यहाँ पे अनाज या गेहूँ या चावल ज़्यादा नहीं उग पाएगा या दाल ज़्यादा नहीं उग पाएगी, तो सिंपल सी बात है उन 10,000 लोगों का पेट नहीं भर सकता। तो अभी भी कहीं ना कहीं ऐसे प्लेसेस हमें देखने को मिलते हैं जहाँ पर किसानों को लो प्रोडक्टिविटी, मतलब जो उपज है वो बहुत कम देखने को मिलती है।
तो उसके लिए भी सरकार को कोई ना कोई स्टेप लेना चाहिए। टेक्नोलॉजी की तरफ कुछ ना कुछ किसानों को रूबरू करवाना चाहिए। दूसरा है पॉवर्टी ऑफ फार्मर्स। आप देखिए किसान आज की डेट में उनके पास ज़मीनें हैं, लेकिन उनकी गरीबी उनको आगे बढ़ने नहीं देती और गरीबी की वजह से वो ज़्यादा अच्छे इक्विपमेंट का इस्तेमाल नहीं कर पाते। लैक ऑफ लैंड रिफॉर्म। आप देखिए कि सरकार हर साल अमेंडमेंट करती है और लगभग अभी तक 104 अमेंडमेंट संविधान के अंदर हो चुके हैं। संविधान के अंदर अमेंडमेंट इसीलिए होते हैं ताकि अपने देश को अच्छा करने के लिए कहीं ना कहीं जो चीज़ें ख़राब है संविधान में उसको ठीक करें। इसे हम संविधान संशोधन बोलते हैं और 103 संशोधन अभी तक हो चुके हैं। लेकिन संशोधन के ऊपर कभी भी एक अच्छे लैंड रिफॉर्म की बात नहीं करी गई है। मतलब कुछ ऐसे बदलाव किए जाए ज़मीनों के अंदर जिससे फसलों की पैदावार काफ़ी अच्छी तरीके से और बहुत बढ़िया हो सके। साथ साथ सरकार ने काफ़ी हद तक अभी भी कृषि को कमर्शलाइजेशन नहीं करा है। मतलब किसान को कहीं ना कहीं फसलों को बेचने के लिए इंटरनेशनल मार्केट तक कनेक्ट किया जाए, या तो जो बड़े किसान हैं वही अच्छा व्यापार कर पा रहे हैं, छोटे किसान अभी भी कहीं ना कहीं खेती को कहीं ना कहीं व्यवसाय के रूप में नहीं लेके जा पाते। वो जितना भी उगाते हैं वो खुद कह सकता हूँ कि मोस्टली हिस्सा खुद ही उनको खाना पड़ता है, और जबकि बड़े किसान जो है वो ज़्यादा फ़ायदा उठा पाते हैं। तो इसमें भी हमें बदलाव करना पड़ेगा। साथ साथ बेरोजगारी, ये बहुत बड़ा मसला है। मसला मतलब कि बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। जो किसान प्राइमरी एक्टिविटी के ऊपर फोकस कर रहा है, मतलब जो किसान फार्मिंग के ऊपर फोकस कर रहा है, आप वो देखेंगे कि कहीं ना कहीं उसको 2 महीने किसानी के ऊपर काम करना पड़ता है। सिर्फ 2 मंथ ही अब मैं बोल सकता हूँ कि वो शुरुआत में खेती करता है और उसके बाद वो काफ़ी हद तक खाली बैठ जाता है, उसके पास कोई काम धंधा होता ही नहीं है। और जबकि जो नॉन प्राइमरी एक्टिविटी के अंदर दिल्ली जैसा शहर, लखनऊ, मुंबई जैसे शहर के अंदर रह रहा है, उसके पास काम की कोई कमी नहीं होती, जबकि वो एग्रीकल्चर कर ही नहीं रहा है। तो इस वजह से मैं कह सकता हूँ कि जो बेचारा फार्मिंग कर रहा है उसको आप देखिए कहीं ना कहीं मैं वो पूरी तरीके से एग्रीकल्चर की वजह से बेरोजगार बैठा हुआ है, जबकि वो किसान पूरे देश के लोगों का पेट भरता है, है ना। तो आप कह सकते हैं कि बेरोजगारी का मामला भी काफ़ी गंभीर है जो फार्मर्स को झेलना पड़ता है। अब खेती योग्य भूमि जो है वो ख़त्म होती जा रही है। क्यों? क्योंकि आप देखें कि एक ही ज़मीन से, छोटी सी ज़मीन से ज़्यादा फसलों की पैदावार करने के लिए एक एक टाइम पे 3-3 फसलों को निकालने के लिए ज़मीन की जो शक्ति है, ज़मीन का जो फर्टिलाइजेशन है वो काफ़ी हद तक ख़त्म होता जा रहा है। क्यों? क्योंकि उस पर कीटनाशक दवाएं पड़ रही है, उस ज़मीन को रेस्ट नहीं मिल रहा है, है ना। और बहुत सी ज़मीनें कम होती जा रही है। जो ये सारे कारण आपको दिखाई देंगे, ये सब कारण है कि ज़मीनों का जो बोल सकता हूँ मैं कि ज़मीन जो पूरी तरीके से है वो बहुत सारे कारणों की वजह से ख़राब होती जा रही है, ख़त्म होती जा रही है, वो ये कारण है। और दूसरा एक कारण यही है कि ज़मीन से ज़्यादा पैदावार करने के लिए किसान उसका शोषण कर रहा है, ठीक है। और सबसे बुरी बात होती है किसान की इलिटरेसी। इलिटरेसी का मतलब होता है अनपढ़ता, जिसे आप निरक्षरता बोलते हैं। मतलब किसान एक ऐसा व्यक्ति है जो पूरे भारत देश का, पूरे इंडिया का पेट तो भरता है, लेकिन वो खुद ही बेचारा अनपढ़ है। तो इस वजह से जो भी टेक्नोलॉजी होती है, आप बोल सकते हैं जो भी टेक्नोलॉजी सरकार इनके लिए लेके आती है, वो किसानों तक नहीं पहुंच पाता। किसानों तक इसलिए नहीं पहुंच पाता क्योंकि इनके पास वो टेक्नोलॉजी यूज़ करने की क्षमता नहीं है, क्योंकि ये लोग इतने पढ़े लिखे नहीं है कि ये पूरी तरीके से टेक्नोलॉजी का पूरा इस्तेमाल कर सके। चाहे मैं बोल सकता हूँ किसान क्रेडिट कार्ड की फैसिलिटी के बारे में, चाहे मैं बोल सकता हूँ कि किसान पोर्टल के बारे में, है ना, जो सरकार इन्हें देती है। मतलब जैसे सरकार को मान लीजिए कि आपको खेतौनी के जो पैसे होते हैं, जो खेत हर किसान को, जिन जिन किसानों के पास अभी रिसेंटली खेती है, जो जिसके नाम पे है, उसको उन्हें खेतौनी के पैसे मिलने होते हैं, तो वो सब रजिस्टर्ड कराने तक के लिए किसानों के पास इतनी व्यवस्था नहीं होती है कि वो सरकार से या खुद से सेल्फ मैं बोल सकता हूँ कि उसको रजिस्टर्ड कर सके है। So this is it in this chapter and let's meet in next chapter.
तो लास्ट में दोस्तों, अगर आप वीडियो को देख रहे हैं और epaathshaala चैनल के आप सब्सक्राइबर हैं या नए सब्सक्राइबर हैं, तो epaathshaala की टीम से आप सभी को यही रिक्वेस्ट है कि आप इन सभी वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कोशिश करें कि आप दूसरों को शेयर करवाने के लिए बोलें, क्योंकि आप जितना वीडियो को शेयर करेंगे उतना ही हम और लोगों की मदद कर पाएंगे, क्योंकि पढ़ेगा इंडिया जब भी बढ़ेगा इंडिया। तो वीडियो के लास्ट में वीडियो को एंड तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।